सरकार चाहे कोई भी हो, प्रदेश का सबसे बड़ा कर्मचारी वर्ग हमेशा अपनी मांगों को लेकर पीड़ित नजर आता है और ये वर्ग है शिक्षकों का। देखिए, प्रदेश में अगर व्याख्याताओं की बात की जाए तो ये कैडर का वो वर्ग है जिनकी सबसे ज्यादा संख्या है, तो समस्याएं भी उनसे भी ज्यादा हैं। अभी पिछले दिनों ही राजस्थान में हर शिक्षक संगठन के दो दिवसीय सम्मेलन का आयोजन किया गया, लेकिन शिक्षक संगठन रेसला का सम्मेलन महज गिने चुने जगहों पर आयोजित किया गया। ऐसे में अब शिक्षकों की मांगे, उनकी समस्याएं किस तरीके से सरकार तक पहुंचे, क्योंकि पिछले सरकार के दौरान भी ये शिक्षक संघर्ष करते हुए नजर आए थे। मेरे साथ हरपाल दादरवाल राजस्थान एकीकृत शिक्षक महासंघ के प्रदेशाध्यक्ष मौजूद हैं, इनसे ही जानना चाहेंगे। हरपाल, लगातार शिक्षकों को एक अनदेखी का सामना करना पड़ता है, किस तरह की समस्याएं आप लोगों की?
सबसे पहले तो मैं द न्यूज़ नगरी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ कि लगातार चाहे कर्मचारी वर्ग से जुड़ी मांगे हों, बेरोजगारों से जुड़ी मांगे हो, लगातार अपने इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से सरकार तक इनकी मांग पहुंचाने में लगातार प्रयासरत हैं। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि आपके भी संज्ञान में है, मीडिया के माध्यम से, मीडिया एक लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है। पिछली सरकार में भी सरकार शिक्षकों की विभिन्न मांगों को लेकर मैंने व्यक्तिगत रूप से चाहे वो आठ दिन का आमरण करना हो, उसके बाद में सरकार के द्वारा उस बात और आवाज़ को दबाने के लिए मेरा नौ महीने का निलंबन हो, फिर भी नहीं हम नहीं झुके। उसके बाद लगातार हम शिक्षकों की समस्याओं को लेकर आंदोलनरत थे। चाहे शिक्षा मंत्री डोटासरा जी रहे हैं, बाद में बीडी कल्ला जी रहे हैं, उन्होंने शिक्षकों की आवाज़ को दबाने के लिए निलंबन, सोलह सी चार्जशीट, पुलिस केस, पुलिस मुकदमे खूब करवाए, लेकिन हम दबे नहीं, लगातार लड़ते रहे। आचार संहिता लगने से पहले भी प्रदेश के लगभग 27 जिलों में हमने तबादला नहीं तो वोट नहीं की यात्रा निकाली। उसका परिणाम आपके सामने भी है कि माननीय तत्कालीन उस समय के शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला जी खुद भी चुनाव हार गए थे। आज सरकार नई पूर्ववर्त नई सरकार का गठन हुए भी एक साल हो, होने वाला है, लेकिन शिक्षकों की मांगे जैसे congress गवर्नमेंट में थी, ठीक वैसी ही वर्तमान में भी जलवंत और जीवंत है। हमने सरकार गठन होने के बाद में लंबा समय सरकार से अपेक्षा की कि सरकार नया नया गठन है, सरकार शिक्षकों की मांगों को उचित रूप से उचित इनका समाधान करेगी, लेकिन अब निराशा सी हाथ लगने लग गई है। चाहे वो डीपीसी हो, तबादला हो, अन्य और भी मांगे हैं, उन मांगों का अभी तक समाधान नहीं हो पा रहा। जैसा कि आपने बताया व्याख्याता वर्ग, चूंकि मैं पहले वरिष्ठ अध्यापक वर्ग से आता था, पिछली भर्ती में मेरा खुद का चयन व्याख्याता में हुआ, तो मैं जिस वर्ग से आता हूं उसकी संख्या राजस्थान में लगभग साठ हजार के आसपास है और बहुत ही एक कैडर बेस्ड संगठन के रूप में सभी व्याख्याता एक रेसला नामक शिक्षक संगठन से जुड़े हुए थे। जब मेरा व्याख्याता में चयन हो, उसके बाद में लगातार जो पिछली भर्तियों से व्याख्याता के रूप में चयनित था, उनके लगातार संपर्क किया जा रहा, उनके द्वारा मांग की गई कि हरपाल जी आप मिलकर हम व्याख्याताओं की कई जलवंत समस्या हैं उनको समाधान करने के लिए प्रयास करें। तो मैंने उनसे कहा कि व्याख्याताओं का तो खुद का एक कैडर बेस्ड संगठन है रेसला, वो क्यों नहीं कर रहा? जब वास्तव में पता चले कि जो कैडर बेस्ड संगठन रेसला है उसमें सालों से तो चुनाव नहीं हुए, ना सालों से उनके जो सालाना जो उनके रसीदें कटवाई जाती हैं, लगभग तीन सौ रुपये एक व्यक्ति से रसीद शायद कट, काटी जाती है, तीन सौ है दो सौ है पर व्याख्याता से, उसका भी कोई हिसाब नहीं किया गया। यहाँ तक जैसे आपने बताया मीडिया के माध्यम से आप तक भी बात पहुंची कि कैडर बेस्ड संगठन होने के बाद में उसने अधिकांश जिलों में शैक्षिक सम्मेलन ही आयोजित नहीं किए। जब शैक्षिक सम्मेलन ही आयोजित नहीं किए तो शिक्षकों की विशेष जो जिस कैडर का है व्याख्याताओं के वर्ग की मांग जायज जो भी है सरकार तक कैसे पहुंचेंगी? तो उसी का परिणाम है कि आज राजस्थान का जो व्याख्याता वर्ग है अपने आप को ठगासा महसूस कर रहा है। और मैं चूंकि उस वर्ग से आता हूं तो मेरा भी व्यक्तिगत फर्ज बनता है, दायित्व बनता है कि उस वर्ग के साथ में जो सरकार की गलत नीतियों के माध्यम से या अन्य जो विभागीय व्यवस्था है उसके माध्यम से यदि कुछ अन्याय हो रहा है तो उसको मिलकर हम उठाएं और उन वाजिब मांगों को मनवाने के लिए प्रयास करें।
हरपाल, देखने को आया है कि पिछला सरकार हो या ये सरकार हो, व्याख्याताओं को हमेशा संघर्ष करना पड़ा है। पिछली सरकार की बात की जाए, जब डोटासरा शिक्षा मंत्री हुआ करते थे तब वाइस प्रिंसिपल का एक कैडर निर्धारित कर दिया गया और लगभग बारह हजार व्याख्याता वाइस प्रिंसिपल बन गए। उसके बाद तेरहवें हजार से क्या, क्योंकि उनको तो लाभ मिल गया बारह हजार व्याख्याताओं को, अन्य व्याख्याता तो इंतजार करते ही रहे।
बिल्कुल आपकी बात से मैं सहमत हूं। पिछली गवर्नमेंट में कुछ चुनिंदा जो व्याख्याता साथी थे, मुझे नहीं पता उनकी क्या मंशा थी, क्या सोच थी, उन्होंने मिलकर एक संघर्ष भी किया था उसके लिए। आदरणीय बड़े भाई मोहन सियाग जी उस समय रेसला के अध्यक्ष हुआ करते थे, उन्होंने संघर्ष करके एक व्याख्याता पोस्ट क्रिएट करवाई। लेकिन जैसे जैसे व्याख्याता पोस्ट क्रिएट हुई और पदस्थापन हो रहा है, जब उसके परिणाम भी सामने आ रहे हैं। मैं चूंकि कुछ व्याख्याताओं की समस्या है आपके सामने मैं बताना चाहूंगा, जो वाइस प्रिंसिपल की आप बात कर रहे हैं उसी हिसाब कि वाइस प्रिंसिपल की वर्तमान में जो पे ग्रेड है वो चौवन सौ है। पहले क्या होता था कि यदि कोई व्याख्याता की नौ वर्ष एसीपी लगती थी तो वो सीधा प्रिंसिपल की जो पे ग्रेड है छियासठ सौ, वहाँ पहुँचता था। लेकिन आज एक व्याख्या था कि नौ वर्ष की जो एसीपी है वो लगने के बाद में वो कहाँ पहुंचेगा? चौवन सौ पे ग्रेड पे। उसको आर्थिक रूप से नुकसान हुआ है। मेरा यह मानना है कि सरकार को या तो चूँकि वाइस प्रिंसिपल की पोस्ट का कोई, क्योंकि पहले भी हुआ करती थी, बीच में वो समाप्त कर दिया गया, इसका कोई खास औचित्य है नहीं। इससे स्कूलों के अंदर एक तरह से सत्ता के दो केंद्र हो रहे हैं। फिर भी यदि सरकार को लगता है, व्यवस्थाओं को लगता है कि वाइस प्रिंसिपल पोस्ट रहनी चाहिए, तो मेरा यह मानना है कि वाइस प्रिंसिपल पोस्ट यदि वो रखते हैं तो इसका पे ग्रेड चौवन सौ की जगह छह हजार किया जाए। और यदि व्याख्याता का नौ वर्ष के बाद में एसीपी लगती है तो एसीपी का लाभ उसको वो जो पहले मिलता था वही मिले। आज भी व्याख्याता संवर्ग की कई समस्या हैं। मैं बिंदुवार कुछ समस्याओं से आपके माध्यम से सरकार को अवगत करवाना भी चाहूँगा और जो भी वीडियो देख रहे हैं उन व्याख्याता साथियों तक भी ये बात पहुंचाना चाहूँगा कि आप जागें, आपके अधिकार से आपको वंचित किया जा रहा है। आप जिस कैडर के भरोसे, जिस व्यवस्थाओं के भरोसे ये सोच रहे हैं कि आपकी मांगे सरकार तक जा रही हैं, वो कुछ चुनिंदा व्यक्तियों के द्वारा इस कैडर की जो व्यवस्थाएँ हैं उस कैडर के नाम, उस लेटर हेड के माध्यम से जो निजी कार्य अवश्य किए जा रहे हैं, लेकिन आपकी समस्याओं का समाधान नहीं हो रहा। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आज मेरे सामने लगभग 12 समस्याएँ जो व्याख्याता संवर्ग से आती हैं, वो जैसे कि पहले थी वैसे ही आज दिखाई पड़ रही हैं। सबसे महत्वपूर्ण मांग है वेतन विसंगति का। लगातार लंबे समय से व्याख्याता मांग कर रहे हैं कि उनका जो मूल वेतन है वो अड़तालीस चार सौ किया जाए। सातवें वेतन आयोग में उनका मूल वेतन अड़तालीस चार सौ करने की जगह कम कर दिया गया था। ये व्याख्याता वर्ग की लंबी मांग है। इस मांग का समाधान यदि हो जाता है तो व्याख्याताओं को प्रति माह काफी लगभग चार हजार के ज्यादा रुपए का प्रति माह फायदा होगा। इनके साथ में ये कुठाराघात हो रहा है। दूसरा, वाइस प्रिंसिपल के कारण इनके जो एसीपी लगती थी, एसीपी जो जहाँ सीधी प्रिंसिपल पे इन प्रमोट होते थे, अब उनको बीच में एक चौवन सौ पे ग्रेड का एक नया स्टेप और उनके साथ में जोड़ दिया गया। दूसरा, आज भी प्रदेश की हजारों स्कूलों के अंदर हिंदी व अंग्रेजी के पद सृजित नहीं है। इसलिए जो मेरे व्याख्याता भाई, जो व्याख्याता साथी हैं, उनको यदि कोई अंग्रेजी विषय वैकल्पिक या हिंदी विषय वैकल्पिक से यदि वो चयन होता है तो उसको विद्यालय में अंग्रेजी और हिंदी अनिवार्य पढ़ाना पड़ रहा है। क्यों पढ़ाना पड़ रहा है? क्यों विद्यालय में अनिवार्य विषयों के पद स्वीकृत नहीं है। उप प्रधानाचार्य की जो पे ग्रेड जो सरकार ने निर्धारित की वाइस प्रिंसिपल पोस्ट, वो केवल चौवन सौ रुपए की है। इसको भी छह हजार किया जाना चाहिए। यदि व्याख्याता पोस्ट यदि सरकार खत्म नहीं करती तो इसको लगाए जारी रखती है तो इसका पे ग्रेड छह हजार करने किया जाना चाहिए। व्याख्याता सहित सबसे महत्वपूर्ण मांग है कि व्याख्याता सहित जो भी शिक्षक ग्रामीण क्षेत्र में या जैसे टीएसपी क्षेत्र में वहाँ पर हार्ड कोर ड्यूटी करते हैं, उनको किसी प्रकार का हार्ड ड्यूटी अलाउंस नहीं मिलता। तो आपके माध्यम से सरकार तक ये भी मांग है कि हमें एच डी ए मिलना चाहिए। एक सबसे महत्वपूर्ण है कि आज भी प्रदेश में हजारों विद्यालयों के अंदर व्याख्याता प्रिंसिपल के चार्ज संभाल रहे हैं, उनको डीडीओ पावर मिला हुआ है। जब एक व्याख्याता डीडीओ पावर उसके पास में है, वो डीडीओ की समस्त जिम्मेदारियों का निर्वहन कर रहा है और उसको जो उसको वेतन है, वेतन भत्ते हैं जो उसको व्याख्याता के मिल रहे हैं, ये दोहरा दोगलापन क्यों? मैं सरकार से आपके माध्यम से मांग करता हूं कि प्रदेश के अंदर जिन व्याख्याताओं के द्वारा डीडीओ पावर और पीओ का चार्ज संभाला जा रहा है, उन्हें विशेष रूप से स्पेशल अनाउंस अलाउंस दिए जाएं, क्योंकि वो एक प्रिंसिपल को जो मिलने वाले वेतन भत्ते हैं, प्रिंसिपल को जो मिलने वाला वेतन है, उसी आधार पर अपने कार्यों का निर्वहन कर रहा है। और व्याख्याताओं के डीपीसी में बड़ी समस्या है कि सीनियरिटी को लेकर कई प्रकार के विवाद हैं, वो विवाद अभी सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है। मेरा सरकार से यह भी अनुरोध रहेगा और सभी व्याख्याता साथियों से भी कि कॉमन कॉमन सीनियरिटी के विषय पर भी अब समय आ गया है, अब इसको मिलकर हमें समाधान और एक उचित व्यवस्था सरकार के माध्यम से करवानी जानी चाहिए, जिससे डीपीसी लगातार कोर्ट में विचाराधीन नहीं रहे। और जिस मांग को लेकर 2021 में मुझे आठ दिन का अनशन करना पड़ा, नौ महीने का निलंबन सहना पड़ा, दो दो बार सोलह सीसी की चार्जशीट लेनी पड़ी, कई केस मुकदमे खाने पड़े, वो मांग है तबादला। जैसी वो मांग पहले थी आज भी जस की तस बनी हुई है। नई सरकार से आप बड़ी आस और उम्मीद थी कि सरकार तबादला करेगी, लेकिन सरकार इस तबादला जिस प्रकार से पहले कहते थे, माननीय शिक्षा मंत्री जी पहले कह रहे थे कि तबादला मुख्यमंत्री से जी से राय लेके करेंगे, नीति बनाएंगे, नीति बनाएंगे, लेकिन साल भर हो गया और पिछले समय आपने देखा कि आनन फानन में कुछ लिस्टें निकाली जाती हैं, कुछ व्याख्याताओं की ट्रांसफर होते हैं, कुछ प्रिंसिपल के ट्रांसफर होते हैं, कुछ ग्रेड थर्ड के ट्रांसफर होते हैं, जिनके लिए कहते हैं कि पॉलिसी बनाएंगे। और मुख्यमंत्री शिक्षा मंत्री जी के बयान भी हैं कि थर्ड ग्रेड के तो ट्रांसफर ही नहीं होते। तो मैं माननीय मुख्यमंत्री जी, शिक्षा मंत्री जी से आग्रह करूंगा कि जब आपके ही बयान है मीडिया के माध्यम से कि थर्ड ग्रेड के शिक्षकों को ट्रांसफर नहीं होते, तो आपने जो कुछ ट्रांसफर किए वो किस पॉलिसी के तहत किए, आपने कुछ व्याख्याताओं को ट्रांसफर किए किस पॉलिसी के टेस्ट, टेस्ट तहत किए, आपने कुछ प्रिंसिपल के ट्रांसफर किए और उनको वापस भी लिया जो विरोध हुआ। तो आपसे आग्रह है कि एक स्थायी पारदर्शी एक तबादला नीति बना दी जाए, जिसके माध्यम से चाहे वो व्याख्याता हो, चाहे प्रिंसिपल हो, चाहे मेरा वरिष्ठ अध्यापक हो, चाहे मेरा अध्यापक साथी हो, सबको एक इस प्रक्रिया में भाग लेने का अवसर मिले, जिससे भाई भतीजावाद, राजनीति से प्रेरित किसी प्रकार का शिक्षकों के साथ कुठाराघात नहीं हो। आज आने वाले समय में दीपावली का पावन पर्व आ रहा है। ललित जी, मैं आपको बताते हुए बड़ा मुझे ये अफसोस हो रहा है कि सरकार का ये मानना है कि जो बाकी कर्मचारी हैं उनको गजेटेड से नीचे जो भी कर्मचारी हैं, जिन उनको दिवाली का बोनस दिया जाता है, व्याख्याताओं को नहीं दिया जाता, व्याख्याता संवर्ग को नहीं दिया जाता। उनका ये कहना है गजेटेड जो अधिकारी है उनको दीपावली का बोनस नहीं दिया जाता। क्या उनके घर में दिवाली नहीं मनती? ये मांग वाजिब है। वो सरकार को सोचना चाहिए कि जो भी गजेटेड उन्होंने जो क्राइटेरिया बना रखा है उस क्राइटेरिया पर दोबारा से एक बार पुनर्विचार इनको करना चाहिए।
हरपाल जी, आपने ये समस्याएँ बताई हैं, बारह समस्याएँ। अब अपनी मांगों को लेकर आगे क्या, किस तरह की रणनीति, किस तरह का आंदोलन, किस तरह सरकार के सामने रखा जाएगा?
जब से मेरा व्याख्याता में चयन हुआ उसके बाद में लगातार विभिन्न माध्यमों से विभिन्न जो वर्तमान में रेसला जो कैडर बेस्ड संगठन होने का दावा करता है और व्याख्याताओं की समस्या सरकार तक पहुंचाने का दावा करता है, उस उस व्यवस्था में हमने सुधार करके लोकतांत्रिक प्रक्रिया के तहत उस संगठन का पुनर्निर्माण करने का आग्रह किया, प्रयास किया। लेकिन आज भी उस संगठन के जो प्रदेश स्तरीय अध्यक्ष बने बैठे हैं, जिला स्तरीय अध्यक्ष बने बैठे हैं, उनका स्वयं का उप प्रधानाचार्य मतलब वाइस प्रिंसिपल में प्रमोशन हो गया, लेकिन आज भी अपने पद की लोलुपता और पद से चिपके हुए हैं, वो पद छोड़ना नहीं चाहते। एक तरह से कैडर बेस्ड संगठन का जो दावा है वो खोखला है, जिससे प्रदेश के व्याख्याता, क्योंकि उनकी मांगे जैसे मैंने आपको पूर्व में बताई, वो मांगे उनकी अधूरी हैं और वाजिब मांग है और उनको उन मांगों को लेकर वो काफी संवेदनशील हैं। तो इसी समस्याओं को ध्यान में रखते हुए काफी दिनों से विचार विमर्श चल रहा था और आने वाले पांच तारीख को, पांच नवंबर को प्रदेश की राजधानी जयपुर में प्रदेश का हर जिले से एक नेतृत्व के रूप में हर ब्लॉक से व्याख्याता साथी जयपुर में जुटेंगे और व्याख्याता साथी मिलकर एक निर्णय लेंगे कि भविष्य में इन व्याख्याताओं की समस्याओं को सुलझाने के लिए क्या प्रयास किया जाए। अभी फिलहाल हम ये चाहते हैं कि जो रेसला है उसका पुनर्स्थापना हो, रेसला जो कैडर बेस्ड संगठन है उसका कैडर की ही पुनर्स्थापना हो। एक रिवोल्यूशन क्रांति के रूप में यदि हमें ये कदम उठाना पड़ेगा तो हम उठाएंगे। उसकी शुरुआत भी हो चुकी है। आज हमारे प्रदेश के लगभग सभी जिलों के अंदर रेसला आर के नाम से व्हाट्सएप ग्रुप बन चुके हैं और जयपुर की पांच तारीख के आयोजन मीटिंग की तैयारी शुरू हो चुकी है। और जो हमारी ये जो बारह मांगे हैं, इन बारह सूत्री मांगों को लेकर इसमें और भी वो सुझाव उनको भी जोड़ेंगे। इन मांगों को लेकर यदि प्रदेश में सरकार के खिलाफ रेसला आर एक पुनर्स्थापना के रूप में जो कैडर खड़ा कर रहे हैं, उसको सरकार के खिलाफ आंदोलन करना पड़े, धरना देना पड़े, संघर्ष के लिए सड़कों पर आना पड़ेगा तो व्याख्याता आएगा, क्योंकि व्याख्याता की ये जो मांगे हैं उनके व्यक्तिगत जीवन से, आर्थिक विषय से, उनकी प्रतिष्ठा से जुड़ी हुई मांगे हैं।
बिल्कुल, धन्यवाद हरपाल जी। ये थे हरपाल दादरवाल। देखिए, व्याख्याताओं की समस्या लंबे समय से जस की तस बनी आ रही है। बारह सूत्री मांगों का जो एक ड्राफ्ट है वो इनकी ओर से तैयार कर लिया गया है। इसके साथ ही पांच नवंबर को जयपुर में व्याख्याताओं की एक मीटिंग आयोजित होगी, जिसमें इनकी मांगों को लेकर अंतिम फैसला होगा। साथ ही सरकार तक ये मांगे किस तरीके से पहुंचाई जाएंगी, इसको लेकर भी रणनीति बनाई जाएगी। आप देखते रहिए TheNagariMedia. मैं हूं ललित वर्मा।